Hello students, I am Gurvinder Kaur, senior faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और स्टूडेंट आज हम यहाँ पे करेंगे हमारे PYQ का सेशन, राइट? इससे पहले स्टूडेंट हमने 63 नंबर तक क्वेश्चन डिस्कस कर लिया था 2018 के एग्ज़ाम का, राइट? और अब हम करते हैं आगे फर्दर, राइट? तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं हम हमारा क्वेश्चन नंबर 64, राइट, जो आपकी स्क्रीन पे है स्टूडेंट। तो आप क्वेश्चन को पढ़िए, इसको अटेम्प्ट करना है, राइट? और उसके बाद जब मैं आपको मैं अटेम्प्ट करूँ तब आप देखना कि हाँ जी मैम ने किस तरीके से क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, क्या प्रिंसिपल है इसके पीछे का, राइट, किस तरीके से हम स्टेटमेंट्स को एलिमिनेट करते हैं। तो इस तरीके से स्टूडेंट आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन है स्टूडेंट आपके सामने 64 नंबर, अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट। पहले पॉज लेना है, फिर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। पॉज लेना है आपको एक, ठीक है, ओके। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं, कहता है what happens when light travels from the air to glass. Air से ग्लास के अंदर लाइट एंटर करती है। आपको भी पता है स्टूडेंट, जो लाइट है स्टूडेंट वो ट्रेवल कर सकती है, है ना, ट्रेवल कर सकती है, वो वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकती है, राइट। वैक्यूम में ट्रेवल करती है तभी तो स्टूडेंट वो सन से हमारी अर्थ तक पहुंचती है, राइट। फिर हमारी जो लाइट है वो एयर में भी ट्रेवल करती है, हमारी लाइट लिक्विड में भी ट्रेवल करती है, वाटर में स्टूडेंट। क्या वाटर में लाइट ट्रेवल करती है? बिल्कुल करती है स्टूडेंट। तभी तो स्टूडेंट जितने भी हमारे ओशियंस हैं, सी है, राइट, उसके अंदर जितनी भी फ्लोरा फ्योना ग्रो कर रहा है, वेजिटेशन ग्रो कर रही है, वो विदाउट फोटोसिंथेसिस तो ग्रो नहीं कर सकती। फूड तो चाहिए ना उनको, तो वो फूड कैसे बन रहा है? क्योंकि वाटर के अंदर लाइट पेनिट्रेट कर रही है, उसी को वो यूज़ कर रहे हैं, राइट, ओके। अच्छा, बहुत मतलब आप मेरे से ये कहोगे कि मैम डीप ओशियन के अंदर तो लाइट नहीं जाती, नीचे तक तो लाइट नहीं जाती। हाँ जी बिल्कुल नहीं जाती स्टूडेंट, बट जो हमारा शैलो वाटर होता है, मतलब कि जो ऊपर वाली लेयर होती है वाटर की, वहाँ तक तो वो पेनिट्रेट कर ही सकती है हमारी लाइट, राइट। हाँ, डीप सी के अंदर बिल्कुल डेप्थ के अंदर तो लाइट खैर नहीं पहुँच पाएगी, तब तक वो ब्लॉक हो जाती है, बट हाँ ऊपर तो पहुँच ही सकती है। और यहीं पे हमारी फ्लोरा एंड फ्यूना ग्रो भी करती हैं, ठीक है जी, ओके ओके, हाँ जी ये हो गया। अच्छा, फिर लाइट जो है वो हमारी सॉलिड में भी ट्रेवल करती है, जस्ट लाइक अवर ग्लास, ठीक है। ग्लास में आप देखिए, ग्लास जो आपका मिरर होता है, राइट, जहाँ आपका जो ग्लास होता है उसमें देखिए आप लाइट ट्रेवल करती है, ठीक है, ओके ओके स्टूडेंट। तो अब ये कह रहा है, कहता है कि लाइट जो है जब वो एयर से ग्लास में ट्रेवल करेगी, मतलब कि फॉर एग्जांपल ये हमारा ग्लास है, ठीक है, ठीक है, ये हमारा ग्लास है स्टूडेंट, लाइट जो है वो हमारी कहाँ से ट्रेवल कर रही है? एयर से ग्लास के अंदर ट्रेवल कर रही है। अच्छा, सी here student, तीन तरीके के मीडियम होते हैं स्टूडेंट जब लाइट ट्रेवल करती है, ठीक है। एक तो दो तरीके का मीडियम होता है, सॉरी, एक होता है हमारा रेयर मीडियम, एक होता है स्टूडेंट हमारा रेयर मीडियम, और एक होता है स्टूडेंट हमारा डेंसर मीडियम। अभी ये रेयर और डेंसर क्या चीज़ है? See here student, rare word का मतलब है कि जहाँ पे हमारी जो लाइट है, जहाँ पे हमारी जो लाइट है वो बहुत ही एक रेयर मीडियम के अंदर, जहाँ पे पार्टिकल्स बहुत दूर दूर हैं, ठीक है, उसको हम बोलेंगे, उस मीडियम को बोलेंगे हम रेयर मीडियम। क्या बोलेंगे student? Rare medium. Are you getting my point? Yes और नो? Right, understood? Okay, देखो, अच्छा, जहाँ पे पार्टिकल बहुत ज़्यादा पास पास होंगे, जहाँ पे पार्टिकल बहुत ज़्यादा एक दूसरे के पास पास होंगे, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे? उस मीडियम को हम बोलेंगे डेंसर मीडियम। तो सी here student, जब भी लाइट जो है हमारी, जब भी लाइट जो है ना स्टूडेंट हमारी, वो रेयर मीडियम में ज-, एंटर करेगी तो ऑब्वियसली स्टूडेंट उसके सामने ऑब्स्ट्रक्शंस बहुत ही कम हैं, ऑब्स्टेकल्स बहुत ही कम है, वो ईजिली क्या कर सकती है, ट्रेवल कर सकती है। बट जो हमारा डेंसर मीडियम है वहाँ पे क्या है, अब पार्टिकल्स एक दूसरे के बिल्कुल पास पास है, जैसी लाइट ट्रेवल करेगी उसके सामने बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स आएंगे, जिसकी वजह से उसका जो स्पीड है स्टूडेंट लाइट की, जो स्टूडेंट स्पीड है लाइट की, वो क्या होगी स्टूडेंट यहाँ पे चेंज होगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप रनिंग कर रहे हो, रनिंग करते करते एकदम से आपके सामने कोई स्टोन आ गया, आपके सामने कोई पैलेट आ गया, आपकी स्पीड क्या हो जाती है, एकदम से क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है, कम आ जाती है। आपकी गाड़ी की स्पीड है हंड्रेड की स्पीड से चल रही है, एकदम से आगे ब्रेकर आ गया, आपकी गाड़ी क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है, राइट। तो बिल्कुल वैसे ही है, लाइट भी वैसा ही फिनोमिना है, यस और नो, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैं आपको समझाना चाहती हूँ वो क्या समझाना चाहती हूँ स्टूडेंट, जब जो लाइट रेयर मीडियम के अंदर ट्रेवल करेगी, जब लाइट रेयर मीडियम में ट्रेवल करेगी तो ऑब्वियसली स्टूडेंट जो उसकी स्पीड होगी वो क्या होगी, मोर होगी, होगी या नहीं होगी? बिल्कुल होगी स्टूडेंट, ज़्यादा होगी। जब लाइट डेंसर मीडियम में ट्रेवल करेगी, जब लाइट डेंसर मीडियम में ट्रेवल करेगी तब क्या होगा, उसकी स्पीड क्या होगी, लेस होगी। Are you getting my point, yes और no? Do you clear, do you understand, yes और नो? ठीक है, I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो ये बात क्लियर होगी। तो अब आप क्वेश्चन को समझिए, अब आप क्वेश्चन को समझो स्टूडेंट।
समझो क्वेश्चन। जब लाइट हमारी ट्रेवल करेगी स्टूडेंट एयर से ग्लास की तरफ, तो वो क्या करेगी, it bends towards the normal, पहला ऑप्शन है, कहता है it bends away from the normal, there is no change. Fourth option है हमारा, कहता है it becomes parallel to the normal. क्या चीज़ है, इसका करेक्ट ऑप्शन बनेगा ए। अभी ये क्या चीज़ है देखिए स्टूडेंट, इसको भी आप समझिए बच्चे, इसको भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। समझो स्टूडेंट, सीयर स्टूडेंट, जब लाइट हमारी, जब लाइट हमारी एयर से, you know air से जब वो क्या करती है किसी और मीडियम में, एक मीडियम से, ये हमारा पहला मीडियम है, ये हमारा सेकंड मीडियम है, ये ग्लास है और ऊपर क्या है, एयर है, राइट। जब स्टूडेंट लाइट एंटर करती है तो उसके साथ हम क्या ड्रॉ करते हैं, हमारा नॉर्मल ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो लाइट दो तरीके से बिहेव करती है। जब वो एयर से ग्ला-, ग्लास में एंटर करेगी, मतलब रेयर से डेंसर मीडियम में एंटर करेगी स्टूडेंट, तो वो बेंड होगी टुवार्ड्स द नॉर्मल, वो बेंड होगी हमारी जो लाइट की रे है स्टूडेंट, ये जो लाइट की रे है जिसको हम इंसिडेंट रे बोलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट, इंसिडेंट रे बोलते हैं। Please listen me very carefully. और ये हमारी कौन सी होती है, ये होती है हमारी रिफ्रैक्टिव रे। कौन सी होती है, रिफ्रैक्टिव रे, ठीक है। तो ये बेंड करेगी टुवार्ड्स द नॉर्मल, नॉर्मल की तरफ वो बेंड करेगी। जैसे स्टूडेंट्स आप जो है, आपने ये बहुत बार देखा होगा एक्सपेरिमेंट, चाहे आप करके देख लेना। जैसे ये हमारा ग्लास है, ग्लास ऑफ वाटर है, ठीक है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है। तो जब आप इसके अंदर पेंसिल, पेंसिल ऐसे करके डिप करते हो, पेंसिल डिप करते हो, तो जब आप पेंसिल डिप करते हो स्टूडेंट, तो पेंसिल आपको ऐसा लगता है कि यहाँ से टूट गई है, जहाँ से आपका सरफेस शुरू हो जाता है, बेंड हो गई है, ठीक है, टूट गई है। वो किस लिए, ड्यू टू रिफ्रैक्शन। क्यों? क्योंकि जो रे ऑफ लाइट अंदर जा रही है, जिसकी वजह से आपको वो दिख रही है पेंसिल, वो रे ऑफ लाइट जब वो एंटर करती है पानी के अंदर, तो पानी क्या डेंसर मीडियम है, बाहर क्या रेयरर मीडियम है, ये रेयरर मीडियम है, ये डेंसर मीडियम है। तो जो हमारा रे ऑफ लाइट है वो बेंड कर जाती है towards the normal, towards the normal की तरफ वो क्या कर जाती है स्टूडेंट, बेंड कर जाती है। यस और नो, क्लियर आपको? तो वो नॉर्मल की तरफ बेंड करेगी। तो अगर इसका उल्टा हो जाए, अगर इसका उल्टा हो जाए कि मान लो जो लाइट है वो ग्लास से, ग्लास के अंदर से वो एयर में ट्रेवल कर रही है, उल्टा हो जाए, तब क्या होगा स्टूडेंट, जो लाइट रे हमारी जा रही है ग्लास से बाहर की तरफ, वो क्या होगी, away from the normal bend करेगी। क्या करेगी, away from the normal bend करेगी student, away from the normal. Clear हुई बात क्या नहीं हुई? यस और no? Away from the normal.
ओके, ठीक है जी, तो ये दो कंडीशंस हैं। तो इसका मतलब क्या है, हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या बनेगा स्टूडेंट, फर्स्ट बनेगा it bends towards the normal. Is that clear, yes और नो? ठीक है, तो बहुत अच्छे समझ आया आपको 64 नंबर क्वेश्चन, राइट? कितना अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना हमारा। ठीक है बच्चे, तो ठीक है जी, चलो फिर आगे मूव करें, यस और नो? ठीक है जी, तो क्वेश्चन नंबर 65 आपके स्क्रीन पे स्टूडेंट, फटाफट से क्वेश्चन को पढ़ो और फिर हम चलते हैं आगे। हाँ जी, क्वेश्चन पढ़ो स्टूडेंट, क्वेश्चन पढ़ो। डन है? अच्छा, कहता है which of the following medical procedure, यहाँ पे मेडिकल प्रोसीजर के बारे में क्वेश्चन पुट किया है, uses the principle of total internal reflection. What is total internal reflection student? Total internal reflection का मतलब होता है स्टूडेंट जब 100% लाइट जो है वो आपकी क्या करे, रिफ्लेक्ट बैक करे। ठीक है, ओके, ठीक है। इसके लिए आपको एक केस समझना पड़ेगा स्टूडेंट, इसके लिए आपको केस समझना पड़ेगा। मैं आपको जल्दी जल्दी समझा देती हूँ, ज़्यादा मतलब इसमें खैर बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा लॉन्ग टॉपिक है ये, मतलब थोड़ा सा ऐसे टाइम लेकर समझने वाला टॉपिक है, बट फिर भी मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे कॉन्सेप्ट थोड़ा सा मैं आपको समझा देती हूँ, ठीक है। वैसे तो मैंने क्लास में उसको बहुत ही you know thoroughly समझाया हुआ है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होती क्या है स्टूडेंट, टी I R क्या चीज़ है स्टूडेंट ये, सी आर स्टूडेंट। इसमें ना केस लेते हैं हम, जैसे पहला केस है जब हमारी लाइट डेंसर से रेयर की तरफ मूव करती है तो वो away from the normal move करती है, away from the normal move करती है। फिर हम सेकंड केस कंसीडर करते हैं जब लाइट, अगर मान लो मैं इंसिडेंट एंगल, ये जो हमारा एंगल है angle of incident, angle of incidence, अगर मैं इसको बढ़ा दूं, अगर मैं इसको बढ़ा दूं, मान लो मैं इस एंगल को इतना बढ़ा देती हूँ, 30 से 42 कर देती हूँ, ठीक है। जब मैं इसको बढ़ाऊंगी तो ऑब्वियसली हमारी रे और ज़्यादा क्या होगी स्टूडेंट, और ज़्यादा क्या करेगी स्टूडेंट, मेरी रे अवे फ्रॉम the normal जाएगी। मेरी इंसिडेंट रे का एंगल जब मैं जैसे जैसे बढ़ाती जाऊंगी, ठीक है। फिर मैं थर्ड केस लेती हूँ स्टूडेंट, ऐसा ही केस, ठीक है। अगर मैं और ज़्यादा एंगल बढ़ा दूँ, मतलब इंसिडेंट का एंगल और ज़्यादा बढ़ा दूँ, एंगल ऑफ इंसिडेंट और ज़्यादा बढ़ाऊँ, तो एक टाइम ऐसा आएगा स्टूडेंट जो मेरी रिफ्रैक्टिव रे है, जो हमारी रिफ्रैक्टेड रे है वो क्या करेगी, इसके पैरेलल हो जाएगी, इसके क्या हो जाएगी, यहाँ पे पैरेलल हो जाएगी स्टूडेंट। मतलब कि मेरी जो रिफ्रैक्टेड रे है वो बिल्कुल क्या आ जाएगी, मेरे सरफेस के पैरेलल आ जाएगी। एक और केस कंसीडर करते हैं, फोर्थ नंबर केस कंसीडर करते हैं स्टूडेंट। अगर मान लो मैं और ज़्यादा, अच्छा अब क्या है स्टूडेंट, यहाँ पे जो मेरा एंगल ऑफ इंसिडेंट है इसको मैं अब बोलूँगी क्रिटिकल एंगल, इसको मैं क्या बोलूँगी, क्रिटिकल एंगल बोलूँगी स्टूडेंट। अब ये जो एंगल है ना मेरा, ये क्रिटिकल एंगल बन जाएगा जब यहाँ पे ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। कौन, मेरी रिफ्रैक्टेड रे।
अब फोर्थ केस में और कंसीडर करती हूँ जब मैं हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस को और ज़्यादा बढ़ा दूंगी। जब मैं और ज़्यादा बढ़ा दूंगी मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस ज़्यादा हो गया मेरे क्रिटिकल एंगल से, इस एंगल से, ठीक है, तो मेरी जो रिफ्रैक्टेड रे जो बाहर थी वो वापस से उसी के अंदर क्या कर जाएगी, रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी। तो जब वापस से आप उसी मीडियम के अंदर यू नो रिफ्लेक्ट बैक कर जाते हो तो उसको आप क्या बोलते हो, और इसी फिनोमिना को स्टूडेंट हम बोलते हैं, इसी फिनोमिना को हम बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। मतलब कि जो लाइट थी वो वापस से उसी मीडियम के अंदर क्या कर गई, एंटर कर गई, वापस से उसी मीडियम में क्या कर गई, एंटर कर गई। इसी चीज़ को हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं स्टूडेंट, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है और इसके बेस के ऊपर बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं, जैसे कि हमारा एंड हमारा मिराज इफेक्ट। मिराज इफेक्ट सुना है आपने? सुना होगा, पक्की बात सुना होगा आपने। मिराज इफेक्ट क्या होता है स्टूडेंट, जब आप किसी डेजर्ट के अंदर विजिट करते हो, ठीक है, बहुत ही गर्म, मतलब यू नो गर्मी पड़ रही होती है जिस टाइम पे, मतलब मान लो नून का टाइम है, आफ्टरनून का टाइम है, तो जब आप यू नो रोड के ऊपर देखते हो तो आपको ऐसा लगता है कि थोड़ी दूर पे पानी है, ठीक है। और इवन डेजर्ट के अंदर भी जैसे मान लो आप खड़े हो तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे थोड़ी दूर पे पानी है, बहुत सारा पानी है। एक्चुअल में जब आप पास में जाते हो तो वहाँ कोई पानी नहीं होता। That is due to the total internal reflection की वजह से ऐसा होता है, ठीक है, ओके। क्योंकि वहाँ पे दो मीडियम क्रिएट हो जाते हैं, क्योंकि गर्मी की वजह से नीचे वाली जो एयर होती है वो ऊपर उठ जाती है, राइज हो जाती है, ठीक है, ऊपर वाली डेंसर रहती है, इसलिए यहाँ पे रेयर और डेंसर का एक मीडियम बन जाता है, जिसकी वजह से लाइट जो है वो वापस से उसी मीडियम में एंटर कर जाती है, जिसकी वजह से हमें वहाँ पे मिराज इफेक्ट दिखाई देता है। मतलब कि आपको एक इल्यूजन क्रिएट होता है कि हाँ जी डेजर्ट के अंदर कुछ दूरी दूर डिस्टेंस पे पानी है, ठीक है, बट ऐसा नहीं होता, जब आप पास जाते हो तो ऐसा कुछ भी नहीं होता वहाँ पे, ठीक है। अच्छा, उसी एप्लीकेशन के ऊपर बेस्ड स्टूडेंट हमारा एक और मेडिकल प्रोसीजर है, ठीक है, जो प्रिंसिपल बेस्ड है, किसके ऊपर, total internal reflection, that we called endoscopy, ठीक है। एंडोस्कोपी के अंदर स्टूडेंट आप इंटरनल ऑर्गन्स की स्टडी करते हैं, जो डॉक्टर है वो आपके इंटरनल ऑर्गन्स की क्या करता है स्टूडेंट, स्टडी करता है। इंटरनल ऑर्गन्स की क्या करता है स्टूडेंट, स्टडी करता है वो, ठीक है, इंटरनल ऑर्गन्स की। ओके जी, ठीक है, ओके, क्योंकि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है तो स्टूडेंट लाइट का यहाँ पे लॉस हो नहीं रहा है, बिल्कुल आपकी जो लाइट है, जो आपकी केबल है उसमें इस तरीके से ट्रैवल कर रही है, इसलिए डेटा का कोई लॉस नहीं होता। तो जो भी अंदर से जो भी इमेज बन के आती है स्टूडेंट, जो भी आपको स्क्रीन पे विजिबल होती है वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वैसी ही होती है, मतलब उसमें कोई भी आपका डेटा का लॉस नहीं है, इसलिए आपको क्लियर कट इमेज दिखाई देती है बाहर कंप्यूटर पे, जो भी इंटरनल ऑर्गन की जो भी इमेज होती है, ठीक है, क्लियर है आपको? ठीक है जी, ठीक है जी। तो आगे मूव करते हैं स्टूडेंट, 66 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए फटाफट से। हाँ जी, आपकी स्क्रीन पे है student 63 number question, sorry 66 number question attempt कीजिए स्टूडेंट क्वेश्चन को।
हम्म, अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट हमारे रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के ऊपर। क्वेश्चन पढ़ते हैं, कहता है the half life period of a radioactive substance is 70 days. 70 day उसने वैल्यू दी है स्टूडेंट हमें, ठीक है। 1 gram of the same substance will be become 0.25 gram कब? तो देखिए स्टूडेंट हाफ लाइफ क्या होता है। देखिए सबसे पहले तो आप समझो कि what is radioactive element. तो जो स्टूडेंट रेडियो एक्टिव एलिमेंट है इसका मतलब ये होता है स्टूडेंट, रेडियो एक्टिव एलिमेंट हमारी पीरियोडिक टेबल में कुछ ऐसी एलिमेंट्स हैं स्टूडेंट जिनका एटॉमिक न्यूक्लियाई बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल होता है। जिनका एटॉमिक न्यूक्लियाई, मैं न्यूक्लियाई की बात कर रही हूँ स्टूडेंट, न्यूक्लियस की बात कर रही हूँ, मैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन की या मैं पूरे एटम की बात नहीं कर रही, मैं न्यूक्लियस की बात कर रही हूँ यहाँ पे। एटॉमिक न्यूक्लियाई आपका अनस्टेबल क्यों होता है? Due to the number of proton and neutron की वजह से। आपको भी पता है न्यूक्लियस के अंदर दो चीज़ें प्रेजेंट होती हैं स्टूडेंट, एक प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं और एक न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। जो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं स्टूडेंट वो एक फोर्स के साथ बाइंड होते हैं जिसको हम न्यूक्लियर फोर्स कहते हैं। जो न्यूक्लियस के अंदर की फोर्स है ना स्टूडेंट, उसी ने इनों, इन दोनों पार्टिकल्स को क्या करके रखा हुआ है, एक दूसरे के साथ बाइंड करके रखा है। You know that कि प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट होता है और न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज प्रेजेंट नहीं होता, मतलब कि वो नील होता है, ठीक है। बट दोनों ही एक दूसरे के साथ बाइंड रहते हैं कहाँ पे, हमारे न्यूक्लियस के अंदर, with the help of nuclear force. उनके बीच में एक फोर्स होती है। बट स्टूडेंट इशू कहाँ पे शुरू होता है स्टूडेंट? इशू शुरू होता है स्टूडेंट जब नंबर ऑफ प्रोटॉन जो है, number of neutron, sorry, number of neutrons जो हैं जब वो वेरी कर जाते हैं, जब वो वेरी कर जाते हैं किसके अंदर, हमारे एटॉमिक न्यूक्लियाई के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर। Then जो हमारा एलिमेंट है वो क्या करता है स्टूडेंट, उसका एटॉमिक न्यूक्लियाई जो है अनस्टेबल हो गया। अनस्टेबल होने की वजह से स्टूडेंट वो रेडिएशंस एमिट करता रहता है अपने आप, स्पॉन्टेनियसली। स्पॉन्टेनियसली वो क्या करता रहता है, रेडिएशंस एमिट करता रहता है और उसके अंदर से तीन तरीके की रेडिएशंस बाहर आती है स्टूडेंट। पहली आती है अल्फा, दूसरी हमारी बीटा और तीसरी आती है हमारी गामा रेडिएशंस।
ठीक है, गामा रेज, ठीक है स्टूडेंट। और इन रेडिएशंस की वजह से स्टूडेंट जो हमारा न्यूक्लियाई है, जो हमारा एलिमेंट है स्टूडेंट, वो धीरे धीरे पड़ा पड़ा अपने आप क्या होता रहता है, डिसइंटीग्रेट होता रहता है, या मैं कहूँ कि वो डीकम्पोज होता रहता है। धीरे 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 वो एलिमेंट जो है वो पड़ा पड़ा अपने आप क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है रेडिएशन की, आ, मतलब कि रेडिएशंस एमिट कर करके, ठीक है। तो see here student, for example मान लो मेरे पास वन ग्राम कोई एलिमेंट है स्टूडेंट, ठीक है। जब स्टूडेंट रेडिएशन एमिट कर करके कर करके, चाहे फिर वन ईयर के बाद, टू ईयर, थ्री ईयर, वो डिपेंड करता है कि एलिमेंट कौन सी है, तो जब उसकी लाइफ हाफ रह जाती है, मतलब कि सिर्फ हाफ ही आपका you know quantity बचती है उस एलिमेंट की, हाफ जो है वो डीकम्पोज हो चुकी है, वो डिसइंटीग्रेट हो चुकी है, ठीक है, तब उसको हम हाफ लाइफ कहते हैं स्टूडेंट, उस एलिमेंट की हाफ लाइफ कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने वन ग्राम आपने कार्बन लिया, कार्बन आपने कोबाल्ट लिया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अभी वो रेडियो एक्टिव एक एलिमेंट है स्टूडेंट, ठीक है, कोबाल्ट नहीं है स्टूडेंट, कोबाल्ट का एक वेरिएंट होता है सी सिक्सटी, ठीक है, या मैं आप वो भी छोड़िए, आप आयोडीन वन थर्टी वन ले लीजिए, ठीक है। तो जब वन ग्राम हमारा फिफ्टी ग्राम में रह जाएगा तब उसकी एक हाफ लाइफ पूरी हो जाएगी। क्या कितनी पूरी हो जाएगी? एक हाफ लाइफ पूरी हो जाएगी, ठीक है। जब आगे फिफ्टी ग्राम जो हमारा रह गया, जब वो फर्दर ट्वेंटी फाइव ग्राम में रह जाएगा, तो किसमें ट्वेंटी फाइव ग्राम ही वो रह जाएगा, तब हम उसको क्या बोलेंगे स्टूडेंट कि उसकी सेकंड हाफ लाइफ क्या हो चुकी है, पूरी हो चुकी है। उसकी सेकंड हाफ लाइफ क्या हो चुकी है, पूरी हो चुकी है। फिर जब वो टू हमारा ट्वेंटी फाइव ग्राम फिर से हाफ हो जाएगा, ठीक है, twelve and half, twelve point five gram, तब हम बोलेंगे उसको कि इसकी थर्ड हाफ लाइफ पूरी हो चुकी है। तो इसी के बेस के ऊपर क्वेश्चन है स्टूडेंट, क्वेश्चन समझो, कहता है वन ग्राम, वन ग्राम की हाफ लाइफ कितनी है स्टूडेंट, सेवेंटी डेज। सेवेंटी डेज में वो हाफ रह गया, इसका मतलब क्या है कि वो फिफ्टी ग्राम रह गया, जो आपका सब्सटेंस है वो कितना ग्राम रह गया, फिफ्टी ग्राम रह गया। अच्छा, फिफ्टी ग्राम से उसको अब वो कितने पे रह गया, जीरो पॉइंट टू फाइव ग्राम रह चुका है। अच्छा, यहाँ पे उसकी वन हाफ लाइफ, एक हाफ लाइफ हो चुकी है सेवेंटी डेज की। जब वो जीरो पॉइंट टू फाइव ग्राम होगा तब कितनी हो जाएगी उसकी सेकेंड हाफ लाइफ ओवर हो जाएगी, सेकेंड हाफ लाइफ ओवर हो जाएगी। एक हाफ लाइफ में डे कितने हैं हमारे सेवेंटी, और सेकेंड हाफ लाइफ में डे कितने हैं सेवेंटी, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए हमारे पास वन फोर्टी, और वही उसने पूछे हमसे, ऑप्शन क्या बनेगा हमारे पास वन फोर्टी डेज।
यस और नो। और अगर वो इससे भी नीचे पूछ लेता, मान लो वो कह देता कि 0.25 भी आगे फर्दर हाफ हो चुका है, ठीक है, 0.25 का आप हाफ लगा लीजिए, मतलब कि 0.2125, ठीक है, अगर वो इतना रह गया, ठीक है, तब स्टूडेंट उसका कितना होता, तो आप 140 के अंदर एक और हाफ लाइफ जोड़ दो, मतलब कि 140 प्लस 70, तो टोटल कितना हो गया स्टूडेंट हमारे पास 210, तो आपका सी ऑप्शन बनता तब। लेकिन उसने पूछा ही नहीं स्टूडेंट, उससे हमने, उसने हमसे पूछा ही दो, दो का है, तो स्टूडेंट ऑब्वियसली हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या बनेगा, 140 डेज। ठीक है जी, ओके, हाँ जी, is that clear, yes और नो? कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना आपको? ठीक है, हाफ लाइफ क्या चीज़ है ये पता चला आपको? ठीक है जी, तो ये पता चल गया तो ठीक है, आगे मूव करते हैं 67 नंबर क्वेश्चन पे। हाँ जी, अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट 67 नंबर क्वेश्चन। कहता है iodised salt is a what? Iodised salt पे पूछा है स्टूडेंट इसने, आप आंसर कीजिए। तो पहला ऑप्शन कहता है mixture of potassium iodide and common salt, ये उसका फर्स्ट है। दूसरा कहता है mixture of molecular iodine and common salt. C कहता है, कहता है compound formed by the combination of molecular iodine and common salt. D कहता है ओनली पोटासियम आयोडाइड। तो सी इसका करेक्ट ऑप्शन बनेगा A, mixture of potassium iodide and common salt. ये दोनों चीजें प्रेजेंट होती हैं स्टूडेंट हमारी किसके अंदर, हमारे आयोडाइज्ड सॉल्ट के अंदर। ठीक है, क्लियर आपको? ठीक है बच्चे, तो 68 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ जी, क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। कहता है vinegar is a solution of what? Vinegar के ऊपर क्वेश्चन है स्टूडेंट। हाँ जी, पढ़ो स्टेटमेंट पढ़ो बच्चे। हाँ जी, vinegar is the solution of what? तो पहला ऑप्शन कहता है 5 टू 20% एसिटिक एसिड, दूसरा कहता है 25 टू 30%, सी कहता है 50%, डी कहता है 40 टू 45%। तो करेक्ट ऑप्शन बनेगा A student, 5 to 20% acetic acid को अगर हम वाटर में मिक्स कर दें तो वो हमारा बन जाएगा स्टूडेंट विनेगर सोल्यूशन। ठीक है जी, ओके। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मतलब मज़ा आ रहा है आज क्वेश्चंस को पढ़ के, राइट। हाँ जी, तो sixty sine, sixty nine number question कीजिए बच्चे। आपकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है सबकी? I hope कि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। अब तक आपने पंजाब पीसीएस को ऐसे तैयार करके रख लिया होगा कि आ, आ, अब तो सिलेक्शन सिर्फ आपकी ही होगी, है ना। ऐसी प्रिपरेशन करके रखनी है स्टूडेंट, इतनी ज़बरदस्त प्रिपरेशन करके रखनी है ना स्टूडेंट आपकी कि पीसीएस में तो आपकी सिलेक्शन 101% आप इंश्योर करोगे करोगे उसको, ठीक है। बस स्टूडेंट आप अपनी मेहनत पे, आप अपने हार्ड वर्क पे ट्रस्ट रखिए स्टूडेंट, ठीक है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, ठीक है। I know कि नोटिफिकेशन नहीं आई है, बट कोई बात नहीं, कभी तो आएगी, ठीक है। और जिस दिन भी आएगी बस उस दिन ये इंश्योर कर लेना कि हाँ जी मेरी सिलेक्शन पक्की है, मुझे बाकियों का नहीं पता, मैंने अपना सिलेबस, मैंने अपना टेस्ट, मैंने अपना मेंस, मैंने हर चीज़ प्रिपेयर करके रख ली है, सी सेट मैंने मेरा डन है, ठीक है। आप बस पेपर लेकर आओ मेरे सामने और मैंने कर देना क्लियर, ठीक है, ओके, क्लियर है स्टूडेंट, ठीक है। तो इस तरीके से स्टूडेंट आप अपनी प्रिपरेशन को बस कंटिन्यू रखिए। उसके साथ साथ स्टूडेंट ऐसा मैं बिल्कुल नहीं करूँगी कि आप सिर्फ रिलाई करो पीसीएस के ऊपर, नहीं स्टूडेंट, जब तक नोटिफिकेशन नहीं आती आप किसी और एग्ज़ाम को टारगेट कीजिए, उसको आप क्लियर कर लीजिए, राइट राइट। अपनी कोई जॉब है, आपको प्राइवेट जॉब लेनी है, आपको आगे फर्दर पढ़ना है, आप हर काम कीजिए कंटिन्यू, ठीक है। बट हाँ, उसके साथ साथ आप दिन के दो घंटे तीन घंटे आप अपना पढ़िए, ठीक है। पढ़ने के मैंने आपको तरीके बता रखे हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। क्या क्या करना है आपको, स्केड्यूल फिक्स रखना है अपना, पी वाई क्यू अच्छे से करने हैं, टेस्ट लगाते रहना है कंटिन्यू, ठीक है, सो that आपकी प्रिपरेशन कंटिन्यू बनी रहे, उसमें कंसिस्टेंसी आती रहे, ठीक है। ऐसा ना हो कि आपने इकॉनमी पढ़ ली, बहुत अच्छे से नोट्स बना लिए, सब बना लिए, और फिर जब थ्री टू फोर मंथ बाद जब आपकी नोटिफिकेशन आई, पेपर आया, आपने अपनी इकॉनमी के नोट्स खोले और आपको कुछ पता नहीं है, आपको ये समझ में नहीं आ रहा कि यार ये मैंने ही लिखे थे नोट्स, I don't know कि ये मैंने ही लिखे हैं नोट्स। होता है ना ऐसा, बहुत बार ऐसा होता है कि आपको खुद के नोट्स लिखे समझ में नहीं आते कि ये मैंने क्या लिख दिए इसमें, राइट। ऐसा नहीं होना चाहिए बस, ठीक है, वो चीज़ पॉसिबल नहीं होनी चाहिए, वो होनी नहीं चाहिए। बाकी आप कुछ भी कीजिए स्टूडेंट, ठीक है, कोई भी आपका पढ़ने का काम है, जॉब करने का काम है, कुछ भी है, उसको आप कंटिन्यू रखिए, ठीक है, बट अपनी कंसिस्टेंसी बस बना के रखना, ओके, ठीक है। तो इसी के साथ स्टूडेंट हम क्वेश्चन करते हैं हमारा सिक्सटी नाइन, कहता है litmus is obtained from what, ठीक है। आपको भी पता है स्टूडेंट कि जो हमारा लिटमस है उसको हम किस लिए यूज़ करते हैं बच्चे, एसिड बेस की रिकॉग्निशन के लिए। एसिड और बेस, कोई सोल्यूशन हमारा एसिड है बेस है, उसको रिकॉग्नाइज करना है तो हम लिटमस पेपर को यूज़ करते हैं। यस और नो, करते हैं नहीं करते? करते हैं बच्चे। तो लिटमस पेपर क्या है स्टूडेंट हमारा, लिटमस पेपर एक बहुत अच्छा you know एक ऐसा you know ऐसा हमारे पास एक ऐसा सोर्स है स्टूडेंट जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल मान लो ये दो बीकर है, मैंने इसके इस, इसमें आपका एक सॉल्यूशन रख दिया वाइट कलर का, बिल्कुल पानी की तरह, ठीक है, एक में एसिड है और एक में मैंने एक में मैंने बेस रख दिया। आप स्टूडेंट रिकॉग्नाइज ही नहीं कर पाओगे उसको, ठीक है। मान लो दो सोल्यूशन पड़े हैं, एक एसिड है और एक में वाटर है, ठीक है। आपने गलती से क्या किया, एसिड को उसमें आपने अपनी फिंगर डिप कर दी, ठीक है। और आपको भी पता है स्टूडेंट, एसिड बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है आपकी स्किन की सेल्स को, है ना, वो बहुत डैमेज कर देता है, इरिवर्सिबल तरीके का डैमेज भी हो सकता है स्टूडेंट, जो कभी रिकवर ना हो, ठीक है, अगर हमारा एसिड बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो, ठीक है, ओके। तो उसको रिकॉग्नाइज कैसे करोगे स्टूडेंट आप लैब के अंदर कि हाँ जी कौन सा एसिड है कौन सा बेस है, तो आप यूज़ करते हैं स्टूडेंट लिटमस पेपर को। तो देखो स्टूडेंट, तो दो तरीके के लिटमस पेपर होते हैं स्टूडेंट, एक होते हैं रेड और एक होते हैं ब्लू, ठीक है। अच्छा, अगर आपका सॉल्यूशन एसिड है, please listen me very carefully student, ये एग्जाम में बहुत बार आता है। अगर आपका सॉल्यूशन एसिडिक है स्टूडेंट, तो आपका जो पेपर है, लिटमस पेपर है स्टूडेंट, वो रेड कलर का हो जाएगा। वो किस कलर का हो जाएगा? रेड कलर का स्टूडेंट। और अगर आपका सॉल्यूशन बेस है, बेसिक है स्टूडेंट, ठीक है, एसिड बेस तो पता ही होगा ना, जिसकी पीएच सेवन से कम होती है वो एसिडिक होता है, जिसकी पीएच सेवन से ज़्यादा होती है वो बेसिक होता है। तो अगर वो बेसिक है तो स्टूडेंट उसका कलर कैसा हो जाएगा, हमारे ब्लू लिटमस पेपर का ब्लू हो जाएगा, सॉरी ब्लू का red litmus paper blue colour में कन्वर्ट हो जाएगा। मैंने इसको ऐसे याद किया, वो बी से बेस, बी से ब्लू, ठीक है, मैंने इसको ऐसे याद कर लिया, आप भी कर लेना, ठीक है, ओके, क्लियर है बच्चे। तो इसको हम you know ये हमें मिलता है स्टूडेंट लाइकन से, ये हमें कहाँ से मिलता है, लाइकन से मिलता है बच्चे, ठीक है। लाइकन एक you know एक हमारा टाइप है ऑर्गेनिज्म का, ठीक है, राइट, वो वहाँ से मिलता है। लाइकन के बारे में हम क्लास में बात करेंगे स्टूडेंट, ठीक है। फिलहाल हम आगे मूव करते हैं सेवेंटी नंबर क्वेश्चन पे, ठीक है जी, हाँ जी। तो स्टूडेंट सेवेंटी नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए बच्चे, फटाफट से करो। अच्छा, कहता है in in an undamaged blood vessel, आपकी ब्लड वेसल डैमेज नहीं है स्टूडेंट। अब जैसे देखो मेरे स्किन को कुछ नहीं हो रखा है इस टाइम पे, मेरा हाँ, मेरा आ है, जो हैंड है वो बिल्कुल ठीक है, है ना, ओके। तो कहता है undamaged blood vessel conversion of prothrombin to thrombin is prevented by what, ठीक है। सी here student, जब भी स्टूडेंट आपका you know कभी भी किसी सेल के अंदर डैमेज होता है, मान लो यहाँ पे कट लग गया, आपके आपके टिश्यू में डैमेज हो गया, ठीक है, उस टाइम पे स्टूडेंट थोड़े टाइम बाद आप देखते हो कि आपका ब्लड ऑटोमेटिकली वहाँ पे रुक जाता है, ठीक है, और एक एक थक्का सा जम जाता है, मतलब कि क्लोट क्लोट बन जाता है वहाँ पे ब्लड का, ठीक है, ब्लड का वहाँ पे क्या बन जाता है स्टूडेंट, क्लॉट बन जाता है, ठीक है, मतलब कि ब्लड वहाँ पे जम जाता है। वाई, ऐसा क्यों है? That is due to the presence of thrombin, ठीक है। थ्रोम्बिन प्रेजेंट होता है स्टूडेंट हमारे ब्लड के अंदर, ठीक है, वो तभी हमारा you know काम करता है स्टूडेंट जब हमारी ब्लड वेसल क्या हो जाए, डैमेज हो जाए, जहाँ पे ब्लड निकल रहा है उसको रोकने के लिए काम किया, मतलब you know activate होता है, ठीक है। वो ऐसे एक्टिवेट नहीं होता, उसमें क्या होता है स्टूडेंट, प्रोथ्रोम्बिन जो है वो कन्वर्ट होता है स्टूडेंट हमारा किसके अंदर, थ्रोम्बिन के अंदर, ठीक है, थ्रोम्बिन में वो कन्वर्ट होता है। ओके बच्चे, ठीक है, थ्रोम्बिन में वो कन्वर्ट होता है, बट अब डैमेज तो हुआ नहीं ब्लड के अंदर, ठीक है, तो फिर ऐसी क्या चीज़ है जो प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट ना होने दे, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो हमारा ब्लड अंदर ऑटोमेटिकली अपने आप क्लोट होना शुरू हो जाएगा विदाउट डैमेजिंग, मतलब डैमेज नहीं हुआ फिर से, फिर भी हमारा ब्लड क्लॉट हो रहा है, तो that is prevented by heparin. Heparin हमारे ब्लड में प्रेजेंट होता है स्टूडेंट, जो प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट होने से प्रिवेंट करता है उसको, कि हाँ जी डैमेज नहीं हुआ तो आपको कन्वर्ट नहीं होना है, ठीक है, जब डैमेज होगा तब आपको पूरा चांस दिया जाएगा प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट होने के लिए, मतलब कि वो एक्टिवेट हो जाता है। ओके स्टूडेंट, ठीक है जी, क्लियर हुई ये बात? ठीक है स्टूडेंट, ओके स्टूडेंट, तो इसी के साथ स्टूडेंट मैं ये सेशन यहीं पे ओवर करती हूँ। आई होप कि आपको ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है। आप कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए और इवन लाइक भी कीजिए वीडियोस को, ठीक है स्टूडेंट। और भी कोई टॉपिक है स्टूडेंट ऐसा, कोई भी टॉपिक अगर आपको लगता है कि ये मुझे समझ में नहीं आया है, ठीक है, साइंस का, जनरल साइंस का आपको कोई भी टॉपिक और इवन साइंस का भी, ठीक है, तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि मैम आप इस पे वीडियो लेकर आइए, ये टॉपिक हमें समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। एंड आई विल ट्राई कि मैं आपका जो भी कमेंट है, ठीक है, मैं उसको उसके ऊपर वीडियो लेकर आऊँ, ठीक है। ओके जी, ठीक है जी। तो स्टूडेंट इसी के साथ हमारा न्यू बैच भी स्टार्ट हो चुका है फॉर पीसीएस, ठीक है। आप जो है वो इनरोल कर सकते हैं, इसमें आपको रिकॉर्डेड लाइव, राइट, आपको इसमें वीडियोस मिल जाएंगी, ठीक है, लाइव लेक्चर्स मिलेंगे, ठीक है, सारी जितनी भी हमारी फैकल्टी है उन सब के यहाँ पे यू नो लेक्चर्स चल रहे हैं, ठीक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Okay, wish you all the best students, thank you, thank you so much, have a nice day.